तेरी बरकत का तेरी बरकत का बयान करता हूँ ऐ मशी तुझे को आज मैं सलाम करता हूँ उस ताना नगर की दासता कुछ लबजों में बयान करता हूँ हाँ सुने लिया पानी ने येशु की वानी नहीं की अपनी खुद की मन मानी सुने लिया पानी ने येशु की वानी नहीं की अपनी खुद की मन मानी सुने लिया पानी ने येशु की वानी नहीं की अपनी खुद की मन मानी हाँ खाना गाओं में बड़ी धूमती शादी की महा बड़ी भीड थी सारे महमानों की येशु की मामर्यम भी उसमें शरीक थी शादी की रात देखो कितनी रंगीन थी येशु की मामर्यम भी उसमें शरीक थी शादी की रात देखो कितनी रंगीन थी ये शू मसी भी वहाँ शादी में आये थे सारे चेले दीवों साथ अपने लाये थे वो रात थी बड़ी सुहानी सुन ले अभानी ने ये शू की वाली नहीं की अपनी खुद की मन मानी सुन ले अभानी ने ये शू की वाली नहीं की अपनी खुद की मन मानी कुछ लोग दाकरस पी कर तुरुक्त हो गए कुछ आदे पेट निराश होकर चले गए कुछ लोग चिलाने लगे कि दाकरस तो मिला नहीं या देखकर मरियम परिशान हुई और उसने जाकर येशु के पास कहा कि उनके पास पीने को दाकरस नहीं येशु ने कहा कि मेरा समय अभी आया नहीं मरियम ने सेवकों से कहा कि जो कुछ वो तुम से कहे वही तुम करना येशु के कहने से दासों ने काम किया खानी के छे मटकों को मुहा मुह बर दिया येशु के कहने से दासों ने काम किया खाली के छे मटकों को मुहा मुहा बर दिया दासों ने इक दूजे से कहा अब क्या होगा मन में ये सोचा सबने पानी से क्या होगा दासों ने इक दूजे से कहा अब क्या होगा मन में ये सोचा सबने पानी से क्या होगा पानी ने जान लिया ये खाल की जुबानी कैसे ना बदलू मैं अपनी रवानी कैसे ना बदलू मैं अपनी रवानी उस रात ने लिखी ये कहानी उस रात ने लिखी कहानी सुन लिया पानी ने ये शुकी वानी नहीं की अपनी खुड की मन मानी सुन लिया पानी ने ये शुकी वानी नहीं की अपनी खुड की मन मानी ना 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 केशु ने दासों को फिरसे आदेश दिया बोज के ब्रधाने को पानी वो चका दिया ये शुने दासों को फिरसे आदेश दिया बोज के ब्रधाने को पानी वो चका दिया जब खोच के प्रधान ने वो पानी चखा जो दाकरस बन गया था पर वो नहीं जानता था कि कहां से आया है तो खोच के प्रधान ने दुलहे को बुला कर उससे कहा हर एक मनुश्य पहले अच्छा दाकरस देता है और जब लोग पी कर दूब्त हो जाते हैं तो मद्यम देता है परन्तु तुने अच्छा दाकरस अब तक रख छोड़ा है आदा सोखों ताजुब हुआ मटकों में पानी था ये तो येशू मसी का पहला चमतकार था येशू के सेवा की ये तो शुरुआत थी सारे चेलों के लिए ये अदबुत बात थी आना गाओं में तो ये चर्चा पहल गई येशू प्रभू की बाहा महिमा ये हो गई बाना गाओं में तो ये चर्चा पहल गई ये शू प्रभू की बाहा महिमा ये हो गई महिमा ये हो गई गो रात थी बड़ी जलाली सुने लिए अपानी ने देशू की बाहा ये नही की अपनी खुद की मन मानी मेरे प्यारे अजीजों बेहनों और भाईयों आपने सुनी है दाकरस की कहानी दिल से मन से सुननो मेरे ये शू की वानी ये शू चाता है हर दिन हर दम हम वचन पढ़े ये शू चाता है हम प्रातना स्थूती अराधना में आगे बढ़े ये शू चाता है हम सारे लोगों को सुसमाचार जुनाए येशु चाता है हम पापों से श्रापों से सारे लोगों को छुड़ा येशु चाता है हम बीमारों को बीमारियों से चंगा करें येशु चाता है हम बे सहारों का सहारा बनें येशु चाता है हम भूगों को खाना खिलाएं येशु चाता है हम ठके मांदों की मदद करें येशु मसी सब के जीवरों में बड़े बड़े चमत कार करेगा और आशिश ये देगा और सब को अनन्त जीवन का वारिस बनाएगा रभू आप सभी को आशिश देगा